ऐसा किसी किताब में, किसी गीता में, किसी रामायन में नहीं लिखा है कि जो सरकार बरसों से चल रही है, उसको हमें इशा चलना चाहिए हमें भी इस देश में सरकार बनाने का पूरा हक है जो हम हासिल करके रहेंगे और इसके लिए हमें एलक्शन जीतना होगा और एलक्शन जीतने के लिए हमें क्या करना होगा? वोट हासिल करने होगे और वोट हासिल करने के लिए हमें क्या करना होगा? हमें जनता का विश्वास हासिल करना होगा और जनता का विश्वास हासिल करने के लिए? हमें जन्ता का सरकार पे से विश्वास हटाना होगा और जन्ता का विश्वास हटाने के लिए हमें क्या करना होगा ऐसा माहौल पैदा करना होगा कि लोग इस सरकार को निकमी, नाकारा और बेकार समझ कर किसी और पार्टी को कुर्सी पर बिठाने पर मजबूर हो जाएं और इसके लिए हमें क्या करना होगा चारों तरफ बेचैनी खौफ का माहल पैदा करना होगा हर सूबे हर शेहर गाउं में कतल आम डेकेती फसाद कराने होंगे जैसे हिंदू-मुस्लिम फसाद सिक और हिंदू फसाद क्रिचन हिंदू फसाद मुस्लिम शिया सुनी फसाद मतलब इतना कतल और खुन और गालत हो कि लोग घबना जाएं सरकार के कुछ समझ में ना आए और पुरीस कुछ ना करता है और जब देश तहशत और जल्म के आज में जल रहा होगा तो हम अपने घरों से निकल कर स्टेज पे खड़े होकर सरकार की बुराईया शुरू कर देंगे और साथ में जनता को एहसास दिल्वाएंगे कि अगर कोई उन्हें जल्म और फसाद से बचा सकता है तो हम है, हमारे पार्टी है और हमारी पार्टी की बनाए हुई सरकार है Excellent idea और इसी आइडिया को कामयाँ बनाने के लिए मतलब कोन बहाना के लिए हमें पैसा पानी की तरह बहाना हो गया और इसलिए आज में ये अमरजेसी बीटिंग बुलाई है और शेर के बड़े-बड़े रईसों को टावदी है तो क्या इरादा है आप लोगों का 50 लाग जमा हो जाए तो काफी है फिलाल तो काफी है लेकिन मैं चाहूँगा कि ज्यादा जमा हो जाए तो बहतर है क्योंके आप लोग जानते हैं कि सियासत एक खेट की तरह है और सियासत दान एक किसान की तरह होता है आज इतना बोग है कल उसका हजार गुना पाओगे आज अगर लाग लगाओगे तो कल कुरों पाओगे आज अगर क्रोड लगाओगे तो कल लगों पासकते होगे